Mahagathbandhan की जहां आज ये रैली चल रही थी। सौरभ, आपसे मैं जानना चाहूंगा, Tejashwi Yadav आए, उन्होंने भी BJP पे निशाना साधा, Nitish Kumar आए, उन्होंने भी निशाना साधा। दो तीन महत्वपूर्ण बातें जो उन्होंने कही, एक कांग्रेस के जवाब का वो अभी इंतजार कर रहे हैं, और दूसरा ये कि अब BJP के खिलाफ वो लड़ाई लड़ने को तैयार हैं, चाहे बिहार के स्तर पे हो या फिर केंद्र की राजनीति के स्तर पे हो। किस तरह से देख रहे हैं, आज क्या मैसेज देने की कोशिश की है?
जी बिल्कुल, चाहे मुख्यमंत्री हो या फिर उप मुख्यमंत्री Tejashwi Yadav हो, मंच से उन्होंने वही बात कही जो सीमांचल की जनता सुनना चाहती थी। सबसे पहले Nitish Kumar ने अपने सत्रह सालों में जो उन्होंने काम किए हैं वो उन्होंने जनता के सामने रखा और आज जो शिक्षक अभ्यर्थी जो हंगामा कर रहे थे, अपने वैकेंसी की मांग कर रहे थे, उनको भी Nitish Kumar ने भरोसा दिया कि सब कुछ हो रहा और आगे भी सब कुछ होगा। इसके अलावा आज Nitish Kumar ने सफाई भी दी, जो आरोप BJP उन पर लगाती है कि चाहे जॉर्ज को, जॉर्ज फर्नांडिस हो या फिर शरद यादव हो, दोनों को धोखा देने का काम Nitish Kumar ने किया है, तो उसको लेकर भी आज Nitish Kumar ने सफाई दी कि हमने किसी के साथ कोई भी धोखा नहीं दिया है, चाहे जॉर्ज फर्नांडिस हो या शरद यादव हो, अंतिम समय तक हम उनके साथ रहे। इसके अलावा उन्होंने आगाह किया है आज जीतन राम मांझी को, जीतन राम मांझी को उन्होंने कहा है कि अब BJP आप पर डोरे डाल रही है, आप सतर्क हो जाइए, आपको जो भी आपका जो भी काम है जो अब तक नहीं हुआ है वो सारी काम हम लोग करेंगे।
हम्म।
तो एक तरीके से सतर्क भी किया है जीतन राम मांझी को और सीमांचल की जनता को आगाह किया है कि आपके क्षेत्र में BJP नफरत फैलाने की कोशिश करेगी, हिंदू मुस्लिम झगड़ा लगाने की कोशिश करेगी, लेकिन आप लोग एकजुट रहें, झगड़ा नहीं करें। तो निश्चित तौर पर और साथ में सभी, चाहे Tejashwi Yadav हो, लालू प्रसाद यादव हो या फिर Nitish Kumar हो, उन्होंने कहा कि ये 2024 यानी मिशन 2024 का शंखनाद हो गया है। और सबसे बड़ी बात जो मुख्यमंत्री ने Nitish Kumar ने कही, हालांकि इसके पहले भी वो सीपीआईएमएल के मंच पर उन्होंने बात कही थी, आज मुख्यमंत्री ने वही बातें दोहराई है। उन्होंने कहा कि हम सब तैयार हैं, हम चाहते हैं कि हम लोगों का नेतृत्व कांग्रेस पार्टी करे और कांग्रेस पार्टी को आगे आना चाहिए, हम इंतजार कर रहे हैं, हम तैयार हैं। तो निश्चित तौर पर एक बार फिर से Nitish Kumar ने कांग्रेस को न्योता दिया है और कहा है कि कांग्रेस पार्टी को आगे आकर सभी विपक्ष पार्टियों को बुलाना चाहिए, एक बैठक होनी चाहिए। तो आज Nitish Kumar ने मिशन 2024 को लेकर जो बातें कही है, निश्चित तौर पर लबोलुबाब यही है कि Nitish Kumar एक बार फिर से स्पष्ट कर दिया है कि उनकी कोई व्यक्तिगत मंशा नहीं है।
ठीक है,
वो चाहते हैं कि 2024 से पहले सारे विपक्ष पार्टी एक मंच पर आ जाए। और आज फिर से Nitish Kumar ने कहा कि अगर सारी पार्टी एक मंच पर आ जाएगी तो 2024 में BJP 100 से नीचे आ जाएगी। बिहार का भी उन्होंने उदाहरण दिया। बिहार में उन्होंने कहा कि बिहार में कोई बिखराव नहीं है, सारी जो Mahagathbandhan की पार्टियां हैं वो एकजुट है और 2024 में निश्चित तौर पर BJP को बिहार में एक भी सीट नहीं मिलने वाली है।
ठीक है,
लेकिन उन्होंने कहा कि केवल बिहार से नहीं होगा, देश में सभी विपक्ष पार्टियों को एक मंच पर आना होगा।
ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है सौरभ, तो साफ तौर से Nitish Kumar आज एक मैसेज देने की कोशिश कर रहे थे कि अगर विपक्ष एक हो जाता है, विपक्षी एकजुटता हो जाती है 2024 से पहले, तो BJP को हराया जा सकता है।
जी।
BJP का जो ये अजय रथ चला जा, चल रहा है लोकसभा में, उसको रोका जा सकता है। धनंजय गिरी जी, आपकी तरफ।